हे दोस्तों, मेरे इस चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे घनवाद से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर के बारे में चर्चा करूँगी। घनवाद से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर के बारे में चर्चा करने से पहले मैं आपसे कुछ बातें क्लियर करना चाहती हूँ। अगर आप में से किसी के पास भी क्वेश्चन paper है तो प्लीज़ उसे मेरी मेल आईडी पर सेंड कर दीजिए। मैं अपनी मेल आईडी डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, जिससे मुझे वो paper आ, मिल जाएँगे तो मैं उन्हें सॉल्व कर सकूँगी। तो प्लीज़ अगर जिस किसी के पास भी TGT, PGT, NET, dssb किसी से भी रिलेटेड क्वेश्चन paper हैं तो प्लीज़ मेरी मेल आईडी पर मुझे सेंड कर दें। अब मैं आपसे चर्चा करती हूँ घनवाद से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर के बारे में, जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हर साल घनवाद में से कोई ना कोई क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है। सबसे पहला क्वेश्चन है, घनवाद के बारे में कलाकारों को सर्वप्रथम पता कब चला था या घनवाद का जन्म कब हुआ था या घनवाद कब स्टार्ट हुआ था? ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं घनवाद के स्टार्ट होने से। तो घनवाद स्टार्ट हुआ था 1907 में, जब जब पिकासो की पहली painting आवन्यों की स्त्रियाँ जो बनाई थी उन्होंने, जो 1907 में बनाई हुई painting है और उसे घनवाद की पहली painting के रूप में जाना जाता है। लेकिन घनवाद का नाम हुआ था 1908 में। दैट मीन्स आंदोलन का जो नामकरण हुआ था वो 1908 में रखा गया था, जब कुर्बे की पेंटिंग्स देखी गई और, और वॉक्सेल ने कहा था कि इसमें तो घन के अलावा कुछ भी नहीं है, और उन्होंने अपनी पत्रिका में एक हँसी के तौर पर, एक उपहास के तौर पर उसको घनवादी कहकर उनकी हँसी उपहास उड़ाया, उनका मजाक उड़ाया और उन उस आंदोलन का नाम पड़ा घनवाद। एक्चुअली यहीं से मैं आपको रिमाइंड रखने के लिए एक बात बताती हूँ कि जैसे एक बच्चे का जन्म होता है, बच्चे का जन्म जब होता है उसके काफ़ी टाइम के बाद, कुछ समय के बाद उसका नामकरण संस्कार होता है। ऐसे ही घनवाद का हुआ था, ऐसे ही आंदोलन थे, इनको स्टार्ट कर दिया था, लेकिन उनका नाम समझ में नहीं आ रहा था। जैसे एक बच्चे का नाम समझ में नहीं आता है, ऐसे ही समझ में नहीं आ रहा था। तो जब ये कला समीक्षक आए तो कला समीक्षक इनको उपहास के तौर पर कोई भी नाम देते थे तो उसी के तौर पर ये नाम रख लिया करते थे। जैसे बच्चे के साथ होता है कि पंडित जी आते हैं, नाम रख के जाते हैं, तो हम नाम, एक नाम का अक्षर हमें सजेस्ट करते हैं और हम उसके बेस पर नाम रखते हैं। ऐसे ही इन चीज़ों के साथ हुआ कि जन्म कब हुआ और नामकरण संस्कार कब हुआ। कभी कोई भी इंसान हो या कोई भी चीज़ हो, हम उसकी नामकरण चीज़ याद नहीं रखते, लेकिन उसका जन्म कब हुआ, डेट ऑफ बर्थ याद रखते हैं। ऐसे ही घनवाद है, 1907 में स्टार्ट हुआ, उन उसका नामकरण संस्कार कब हुआ इससे कोई किसी को मतलब नहीं है, चाहे वो ब्राक की painting से स्टार्ट हुआ, सिर्फ ये इतिहास में ज़रूर है और नॉलेज भी होनी चाहिए कि ब्राक की painting के बाद 1908 में इसका घनवाद नाम पड़ा, लेकिन इससे रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं पूछा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है, परिप्रेक्ष्य की दृष्टि से हमें घन के कितने पक्ष दिखाई देते हैं। अगर आप घन को ड्रॉ करेंगे अपनी नोटबुक में या कहीं भी ड्रॉ करेंगे या किसी घन को देखेंगे तो हमें घन के सिर्फ तीन ही पक्ष दिखाई देते हैं। दैट मीन्स उनकी तीन ही, उनकी जो दिखाई देती है सतह, उसकी तीन सतह हमें दिखाई देती हैं। तो परिप्रेक्ष्य की दृष्टि से हमें घन के तीन पक्ष दिखाई देते हैं। नंबर थर्ड है, किसी घन की चित्रित आकृतीय ज्यामितीय आकृति को क्या कहते हैं? ज्यामितीय आकृति घन को जब ज्यामिति ज्योमेट्री में पढ़ते हैं तो हम उसे प्रिज्म की प्रिज्मेटिक बोलते हैं, यानी त्रितलीय बोला जाता है। त्रितलीय, समटाइम्स एग्जामिनर त्रितलीय नाम दे सकता है, प्रिज्मेटिक नहीं नाम दे सकता है। तो आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों की क्वेश्चन ज़रूर पढ़ने चाहिए, जिससे आंसर आपको कुछ की चीज़ों के आंसर हमें इंग्लिश में पता होते हैं, कुछ वर्ड्स हमें हिंदी में समझ में नहीं आते हैं, कुछ वर्ड हमें इंग्लिश में समझ में नहीं आते हैं। तो जैसे हमें प्रिज्मेटिक समझ में आता है लेकिन त्रितलीय हमें समझ में नहीं आया तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसलिए इंग्लिश और हिंदी में ज़रूर ध्यान रखिएगा, इसे प्रिज्मेटिक भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवन्यों की स्त्रियां यानी लेस डेमोइसलीज द आवन्यो, यानी आवन्यों की स्त्रियां, जो painting 1907 में बनाई गई थी, जिसके आधार पर प्रभाव सॉरी घनवाद का यानी Cubism का नामकरण संस्कार हुआ था, जिसके आधार पर Cubism का जन्म हुआ था, सॉरी, उस painting को 1907 में पिकासो के द्वारा बनाया गया था। वही ये क्वेश्चन पूछा है, उस चित्रकार का नाम बताइए जिसने ये painting बनाई है। तो उस चित्रकार का नाम था पिकासो, जिसने 1907 में, जिसके बेस पर 1907 में घनवाद का Cubism का जन्म हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन संगीतज्ञ किस कलाकार की घनवादी कृति है? दैट मीन्स ये तो हमें क्लियर हो गया कि ये घनवाद में बनाई गई है, तीन संगीतज्ञ। मैंने आपको बताया था जब मैं पिकासो के बारे में पढ़ा रही थी, घनवाद के बारे में बता रही थी, तीन संगीतज्ञ है, तीन वादक है, तीन नर्तक है, तीन ये जो है ये paintings, तीन स्त्रियां हैं, ये paintings पिकासो ने बनाई हैं। इसीलिए आपको तीन वर्ड जरूर याद रखना है। वो ऑटोमेटिकली कहेगा कि किस घनवादी की कृति है, तो ये घनवादी हैं पिकासो, जिन्होंने तीन संगीतज्ञ, तीन नर्तक, तीन वादक, तीन स्त्रियां, ये जो painting बनाई है ये पिकासो ने बनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, किस घनवादी कलाकार ने मशीन का नृत्य, यानी ये जो फिल्म है, ये ये फिल्म है, इस जो शीर्षक वाली फिल्म है, इसको वास्तविक यंत्रों की सामग्री से इसका निर्माण किया था, वो कौन थे? अब मैं आपसे, मैंने लेजे आपके बारे में, लेजे के बारे में मैंने आपको डिटेल में नहीं बताया है, लेकिन मैं इसमें आपको एक बताती हूँ कुछ चीज़ें आपको कि ये जो थे लेजे जो थे, लेजे को, लेजे ने ही मशीनरी से निर्माण किया था चीज़ों का, मशीनरी से ही एक्चुअली इनकी फिल्म थी, मशीन का नृत्य। ये 1924 में लेजे ने इसका निर्माण किया था। ये अमूर्त कला पर आधारित पहली फ़िल्म थी जिसका नाम था मशीन का नृत्य। इसका निर्माण लेजे ने वास्तविक यंत्र की सामग्री से किया था, वास्तविक यंत्र सामग्री से किया था मशीन के नृत्य का निर्माण लेजे ने। एक्चुअली इसमें सभी वस्तुएँ सजीव होकर डांस करती हैं, अभिनय करती हैं, इस तरह इसमें करती हुई दिखाई गई, जिससे दर्शक जो थे, जिससे ऑडियंस थी, वो आश्चर्यचकित रह गई। तो ये जो लेजे थे, इन्होंने पहली बार इन्होंने मशीनरी का प्रयोग किया था पेंटिंग्स में, मशीनरी को बनाने का प्रयोग किया था इसमें, इसीलिए इसको मशीन का नृत्य नाम दिया गया था। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर आ जाता है समटाइम्स exam में कि मशीन का नृत्य डायरेक्टली वो बस ना फ़िल्म देगा ना कुछ देगा, वो बस यही पूछ सकता है कि मशीन का नृत्य का निर्माण किसने किया। तो ये एक मूवी है और इसका निर्माण लेजे ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं। सातवां क्वेश्चन है, जॉर्ज जॉर्ज ब्राक का जन्म। जॉर्ज ब्राक किस कला आंदोलन से संबंधित था? जॉर्ज ब्राक यानी पिकासो ब्राक दोनों ने मिलकर घनवाद स्टार्ट किया था, तो ब्राक घनवाद से संबंधित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाब्लो पिकासो का जन्म कहाँ हुआ था? इस तरह का क्वेश्चन ज़रूर पूछ लिया जाता है कि पाब्लो पिकासो का जन्म यानी पिकासो का जन्म कहाँ हुआ था? पिकासो का जन्म स्पेन के मलागा गाँव में हुआ था। आपको सिर्फ़ स्पेन याद रखने की सम समटाइम्स ही आता है मलागा गाँव, अदरवाइज मोस्टली स्पेन ही आता है कि पिकासो का जन्म स्पेन में हुआ था। गुर्निका किससे चित्रित किया गया था? ये नाइन्थ क्वेश्चन है कि गुर्निका किससे चित्रित किया गया था। इसको गवर्निका भी बोल देते हैं समटाइम्स। ये स्पेन स्पेन के सिविल वार पर आधारित एक ये सिविल वार पर आधारित ये painting है जिसका निर्माण पिकासो ने किया था। ये बहुत बड़ी painting है। समटाइम्स मुझे याद आता है कि इसमें कहीं कहीं अति यथार्थवाद की भी झलक दिखाई देती है। घनवाद और अति यथार्थवाद दोनों की झलक दिखाई देती है, लेकिन इसमें कभी ये नहीं पूछा जाता है कि ये किस आंदोलन पर आधारित है। सिर्फ़ ये पूछा जाता है क्वेश्चन कि ये painting किस पर बेस्ड है, किस पर बनाई गई है। तो ये painting जो बनाई गई है ये ऑयली painting है, ऑयल ऑन कैनवास पर बनाई गई है और इस painting का निर्माण पिकासो ने किया था और ये स्पेनिश सिविल वार के पर बेस्ड है और ये मोनो आकृति है, दैट मीन्स इसे एक ही मोनोक्रोम में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घनवाद की प्रथम कोलाज कृति का नाम बताइए। घनवाद की मैंने आपको बताया था कि 1912 में घनवाद स्टार्ट, घनवाद का सॉरी 1912 में कोलाज स्टार्ट हुआ था। कोलाज की पहली painting थी पिकासो की painting जिसका नाम था बैंत की कुर्सी पर वस्तु समूह।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्यारहवां क्वेश्चन है कि सूर्य का रथ किसने बनाया? सूर्य का रथ, ये इससे रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर आ जाता है exam में कि सूर्य का रथ किसने बनाया। सूर्य का रथ ये की painting थी और इसको बनाया था ब्राक ने। वो कुछ नहीं कहते हैं, सिर्फ़ इतना एग्जामिनर देता है सूर्य का रथ किसने बनाया, तो सूर्य का रथ बनाया था ब्राक ने। सूर्य के रथ का निर्माण किया था ब्राक ने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, बारहवां क्वेश्चन के कोलाज का संबंध किस कला शैली से है? मैंने आपको बताया था कि 1912 में, 1912 आई थिंक 1912 से 14 तक ये संश्लिष्ट घनवाद चला था। घनवाद को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया था, विश्लेषणात्मक और संश्लेषणात्मक। 1912 में जब संश्लेषणात्मक घनवाद यानी संश्लिष्ट भी उसे हम बोल देते हैं, तो वो जब चल रहा था तभी कोलाज का निर्माण हुआ था। That means that means collage का संबंध संश्लिष्ट घनवाद से है। कोलाज का संबंध कोलाज का संबंध किस कला शैली से है? संश्लिष्ट घनवाद से, क्योंकि घनवाद को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। जब कोलाज स्टार्ट हुआ था, जब संश्लिष्ट घनवाद चल रहा था, संश्लेषणात्मक घनवाद स्टार्ट हुआ था, तो इसीलिए संश्लिष्ट घनवाद को का संबंध है कोलाज से। थर्टीन क्वेश्चन है कि पिकासो के पहले प्रसिद्ध रचना काल को क्या कहते हैं? मैंने आपको बताया था कि घनवाद स्टार्ट करने से पहले भी पिकासो ने कुछ पीरियड का निर्माण किया था, कुछ पीरियड में नीला काल और गुलाबी काल का निर्माण किया था, जिस पीरियड में उन्होंने कुछ पेंटिंग्स का निर्माण किया था। इसीलिए जब नीले काल, दैट मीन्स ब्लू पीरियड, जिसको दैट मीन्स इसका मतलब ये है कि नीले रंग से चित्र जब बनाया जा रहा था तो उसको नीला काल, और जब नीले की जगह गुलाबी रंग ने ले ली तो उसको गुलाबी काल का नाम दिया। और नीला काल, नीला काल चला था ये 1901 से आई थिंक 1905 तक चला था, और 1905 से 1906 तक एक साल गुलाबी काल चला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदहवां क्वेश्चन कि पिकासो के चित्र आवरणों की स्त्रियाँ, वही क्वेश्चन दोबारा आ गया क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है कि पृष्ठभूमि में किन किन मूर्ति शिल्प और चित्रों की प्रेरणा रही है। ये मैंने आपको उस टाइम पे भी घनवाद पढ़ा रही थी, तब भी मैंने बताया था कि ये सेजान की जो स्नानार्थी थी उससे इंस्पायर हुए थे, और दूसरा जीवन का आनंद जो फाववाद के कलाकार थे मातिस, उनसे इंस्पायर होकर उन्होंने इन्होंने इस painting का निर्माण किया था। तो मैंने ये आपको बताया था कि ये अरेबियन मूर्ति शिल्प से बहुत प्रभावित हुए थे, उसके बेस पर ये चित्र बनाते थे, उस पर बेस पर ये painting करते थे, और सेजान के स्नानार्थी और मातिस के जीवन के आनंद जो painting थी उससे इंस्पायर होकर इन्होंने आवन्यों की स्त्रियाँ चित्र बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घनवाद की शास्त्र का पूर्ण रूप से पालन किस कलाकार ने किया था? तो घनवाद में एक जॉन ग्रीस कलाकार थे जो जिन्होंने पूरी तरह से घनवाद के नियमों का पालन किया था और घनवाद को पूरी तरह से पालन कर कर उस पर बेस्ड, उस पर पूरी तरह से प्रभावित होकर, उससे प्रभावित होकर पेंटिंग्स की थी। तो वो जॉन ग्रीस एक कलाकार थे। घनवाद का सिर्फ एक ही कलाकार था जॉन ग्रीस, जिसने पूर्ण रूप से घनवाद के नियमों का पालन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोलाज का प्रयोग किस आंदोलन से आरंभ हुआ था? यही क्वेश्चन जिसके बारे में मैंने आपको अभी बताया था कि संश्लिष्ट घनवाद था जिस आंदोलन से कोलाज का प्रयोग हुआ। सिर्फ आप इतना याद ही रखिए कि कोलाज 1912 में स्टार्ट हुआ था और 1912 से 1914 तक आई थिंक संश्लेषणात्मक घनवाद चला था, संश्लिष्ट घनवाद चला था। तो दैट मीन्स कोलाज और संश्लिष्ट संश्लिष्ट घनवाद दोनों का एक दूसरे से रिलेशन है, दोनों एक दूसरे से एक दूसरे से संबंध रखते हैं। तो कोलाज का प्रयोग किस आंदोलन से आरंभ हुआ? संश्लिष्ट घनवाद से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं कि कागज के टुकड़ों को कैनवास तथा किसी और धरातल पर चिपकाने से क्या बनता है। मैंने आपको बताया था कि कोलाज में अगर एग्जामिनर पूछेगा तो ना तो माचिस की तीली पूछेगा, सिर्फ वो कागज की कतरन पूछेगा, यानी कागज के टुकड़े को अगर कैनवास पर चिपकाते हैं तो क्या बनता है? उससे बनता है कोलाज। या कोलाज में किस चीज़ का प्रयोग किया जाता है? कागज़ की कतरन का प्रयोग किया जाता है। इस तरीके से एग्जामिनर, इस तरीके से ही एग्जामिनर क्वेश्चन पुट अप करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं कि कौन सा चित्र मोनोक्रोम में चित्रित है। मैंने अभी मैंने बताया था आपको मोनोक्रोम यानी एक कलर में, चाहे वो किसी भी तरह की कितने भी शेड्स यूज़ कर सकते हैं लेकिन कलर एक ही होगा। ब्लू का जैसे स्काई ब्लू यूज़ किया या ब्लू में थोड़ा सा कोई भी वाइट कलर मिलाया या थोड़ा सा रेड कलर मिलाया, कुछ भी हो लेकिन ब्लू ही कलर प्रयोग किया गया, दैट मीन्स एक ही कलर प्रयोग किया गया है, उसको मोनोक्रोम बोलते हैं। और वो थी गवर्निका जिसको एक ही कलर में बनाया गया। शेड्स हो सकते हैं काफ़ी एक ही कलर के, लेकिन कलर तो एक ही होगा, यानी मोनोक्रोम होगा। मोनो, मोनो माने होता है एक, डाई माने होता है दो, टेट्रा माने होता है तीन। तो मोनोक्रोम में दैट मीन्स एक ही, तो mono, di, tri, tetra, penta, hexa, ये चीज़ें यूज़ की जाती हैं। दैट मीन्स ये केमिस्ट्री से रिलेटेड है, प्रीफिक्स के लिए यूज़ की जाती हैं। मोनो माने होता है वन, एक, डाई माने होता है दो, ट्राई माने होता है तीन और टेट्रा माने होता है चार, पेंटा पांच कहलाता है और हेक्सा छह कहलाता है। तो ये जो हैं पेंटिंग्स, ये एक ही कलर में यानी मोनोक्रोम में बनाई गई है। दो कलर यहाँ प्रयोग, अगर समटाइम्स कोई भी कलाकार आपको कंफ्यूज करना चाहता है एग्जामिनर, तो समटाइम्स डाइक्रोम भी दे सकता है, यानी दो कलर, ट्राई तीन, टेट्रा चार, पेंटा पांच, हेक्सा छह, इस तरीके से वर्ड्स ये यूज किए जाते हैं। तो मोनोक्रोम यानी एक कलर में, तो वो थी गोर्निका जो एक ही कलर में बनाई गई, शेड्स इसके डिफरेंट।